Hello students and welcome back to your own channel Singh creations Education. अगर आप NEET2024 के एस्पिरेंट्स हैं एंड NEET को क्रैक करना आपका एक मेन एम है, मेन गोल है, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना, because इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं 3 मंथ Strategy के बारे में, जिससे आप इन बचे हुए 3 महीनों में अपनी अच्छी प्रिपरेशन करने के साथ-साथ NEET को भी अच्छे स्कोर से क्रैक कर सकते हो। तो बच्चों, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो सबसे पहली चीज़ कि अगर आपके लिए NEET एग्जामिनेशन इम्पॉर्टेंट है तो मैं ये मान करके चलती हूँ कि आपकी जो प्रिपरेशन है वो ऑलमोस्ट 30% से तो ज़्यादा होगी ही, है ना। और अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं कि आपकी प्रिपरेशन 30% से कम है, तो मैं ये मानकर चलूंगी कि आपके लिए NEET एग्जामिनेशन इम्पॉर्टेंट नहीं है। आप कैसे सीरियस हो कि आपकी प्रिपरेशन 30% से भी कम है, है ना। तो अगर आपकी प्रिपरेशन 30% से ज़्यादा है तो आगे की जितनी भी बातें मैं आपको लास्ट के 3 मंथ्स में बताने वाली हूँ उसको ज़रूर याद रखिएगा। और अगर 30% से कम भी है तो भी मैंने आपको कुछ टिप्स बताई हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगी इन योर NEET2024 प्रिपरेशन। बच्चों, दो तरह के बच्चे होंगे। कई ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने जनवरी से, जनवरी 2024 से अपना सिलेबस स्टार्ट किया है, है ना। मोस्टली बच्चे ऐसे होंगे, लेकिन 10 टू 15% ऐसे होंगे जिन्होंने अपना सिलेबस 80% तक खत्म कर दिया है दिसंबर में ही, और जनवरी से they have started the revision. This is very important thing. तो आपका जिसकी 30% से भी कम, अ, प्रिपरेशन है या फिर बहुत कम सिलेबस कंप्लीट हुआ, उसका मेन एम होना चाहिए कि मैं इस कैटेगरी से बाहर आकर मैं इतनी प्रिपरेशन करूं कि मैं इस कैटेगरी से बाहर आ जाऊं और मैं इस कैटेगरी में चला जाऊं। ये 10 से 15% वाले स्टूडेंट्स की कैटेगरी में आपको सबसे पहले जाना है। This should be your first aim, okay. तो अब से अगर आप स्टार्ट कर रहे हो ना, जनवरी से जिसने स्टार्ट किया है उसके लिए सबसे बड़ी, सबसे पहली चीज तो ये है कि 700 मार्क्स स्कोर करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। अगर आप ये सोचो कि जनवरी से स्टार्ट करके मैं मई एग्जाम में अपना 700 प्लस स्कोर कर लूँ तो वो तो इम्पॉसिबल है, ठीक है। लेकिन आप मिनिमम टारगेट के लिए ज़रूर यहाँ पर एम कर सकते हो, मिनिमम अपना टारगेट स्कोर रख सकते हो कि आपको 700, 720 मार्क्स नहीं लाने हैं, आपको इतने मार्क्स लाने हैं कि आपको एक कोई मेडिकल कॉलेज की सीट मिल जाए।
और ये उन बच्चों के लिए है जिनकी प्रिपरेशन अभी चल रही है, पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुई है, ठीक है। तो मैं बात करूं जनरल कैटेगरी की, they should aim for around 630 score. अगर आपका 630 तक भी स्कोर आ जाता है ना, तो आपको एक डिसेंट कॉलेज के अंदर एक सीट, मेडिकल सीट जो है वो प्रोवाइड हो जाएगी। ओके, ओबीसी के स्टूडेंट्स के लिए 600, एससी एसटी के लिए 550, 540 के अराउंड आपको एम करना चाहिए। एक चीज पर जरूर ध्यान रखना, यहाँ पर मिनिमम लिखा है, ठीक है। This should be your first priority कि अगर मैंने अब तक कुछ नहीं किया है तो मैं कोशिश करूंगी कि मेरी कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो मिनिमम मेरा स्कोर होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, ठीक है, कि मेरे को एक मेडिकल कॉलेज में सीट मिल जाए। अगर मैं बात करूं Strategy की, तो इन 3 महीनों में आपको बायो, केमिस्ट्री और फिजिक्स तीनों पर इक्वली ध्यान देना है। बायो के अंदर आपको ऑलमोस्ट 32 के 32 चैप्टर्स पूरे करने हैं। बायो को आप घोल कर पी जाओ, एनसीईआरटी 4 से 5 बार पढ़ लो, लेकिन थ्योरेटिकल पोर्शन है सारा, तो ये आप कर सकते हो। क्रैमिंग चीज़ है, आप अच्छे से चीज़ों को ग्रैब कर सकते हो, इन्फॉर्मेशन को, फ्लो चार्ट्स बनाओ। मैं क्रैश कोर्स जो है स्टार्ट करूंगी, प्लीज़ उस सब में ज़रूर जुड़े रहो। तो आपको ना बायो के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। 32 के 32 कंप्लीट चैप्टर्स करने हैं आने वाले 3 महीनों में, चाहे आपके अभी 5 चैप्टर हो रखे हैं, 10 हो रखे हैं, 20 हो रखे हैं, इट डजेंट मैटर, आपको 32 के 32 चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं। नेक्स्ट हम आते हैं केमिस्ट्री पर। आपको केमिस्ट्री के अंदर लगभग लगभग मिनिमम 14 चैप्टर्स तो करके जाने ही हैं, तब आप एक डिसेंट स्कोर जो है वो कर पाओगे, ठीक है। फिजिक्स के अंदर भी आपको ऑलमोस्ट 14 टू 15 चैप्टर्स जो है वो कवर करने हैं, ताकि आप इतना तो कर लो कि एग्जाम में कुछ ऐसे क्वेश्चन आपको दिख जाएं जिससे आप क्वालिफाइंग क्राइटेरिया जो है वो क्रॉस कर जाओ फिजिक्स केमिस्ट्री का। ऐसा ना हो बायो के अंदर सारे सही है, फिजिक्स केमिस्ट्री में मार्क्स ही नहीं है, तो भी कैसे नंबर बनेंगे, है ना। तो टोटल हमारे होते हैं 60 चैप्टर्स, 79 चैप्टर्स हैं, 79 में से 60 अगर चैप्टर्स आप कर लेते हो बहुत अच्छे से, तो आपको एक बहुत अच्छा स्कोर देखने को मिल सकता है। लेकिन इससे मेरा मतलब ये नहीं है कि आप बचे हुए 19 चैप्टरों को बिल्कुल छोड़ जाओगे। आप उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जरूर कर लेना, जो चैप्टर्स आपके बच गए उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जरूर कर लेना। नेक्स्ट मेरी टिप होगी कि आप मंथली टारगेट सेट करो कि मैं जनवरी में फिजिक्स का इतना पोर्शन करूंगी, 14 चैप्टर हैं, 14 में से मैं 4 या 5 चैप्टर या 6 चैप्टर कर लूंगी, ठीक है। फिर उसके बाद केमिस्ट्री में जनवरी में इतने चैप्टर करूंगी, बायो के अंदर मैं जनवरी में इतने चैप्टर करूंगी या करूंगा, देन हम फेब में आएंगे। इस तरीके से बच्चों अगर अभी आपने टारगेट सेट नहीं किया ना, तो आप अब ना उन बच्चों में आ जाओगे जो NEET एग्जामिनेशन से पहले कहेगा HOWTOCRACKNEET IN 1 MONTH, HOWTOCRACKNEET in 15 days, and then जब NEET हो जाएगा then you will write on YouTube और any other social media platform HOWTOCRACKNEET in 1 year. Next year पर आप उसे डिले कर दोगे। तो उस चीज़ पर नौबत ना आए, इसलिए मैं आपको ये टिप्स दे रही हूँ कि कुछ भी नहीं किया है ना तो एटलीस्ट इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए जो मैं आपको टिप्स दे रही हूँ उन चीज़ों का ध्यान रखते हुए अपनी प्रिपरेशन कर लो। देन उसी तरीके से आप मार्च के लिए भी टारगेट सेट करोगे और वो टारगेट सिर्फ टारगेट नहीं है, वो आपके सिलेक्शन को डिसाइड करेंगे। तो प्लीज़ उस तरीके से अपने टारगेट सेट करना और उन्हें कंप्लीट ज़रूर करना। देन उसके बाद नेक्स्ट होगा, जब भी आप किसी भी चैप्टर को कवर कर लेते हो तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करो, उससे आपको एग्जामिनर का जो पैटर्न है वो समझ में आएगा कि वो किस तरीके से लैंग्वेज को घुमा के क्वेश्चन पूछते हैं। चैप्टर वाइज एमसीक्यू करो, पूरे के पूरे चैप्टर के एक साथ उठा लिए क्वेश्चंस और उन्हें कर लिया, ठीक है। प्लस टॉपिक वाइज भी करो, कोई भी टॉपिक है किसी चैप्टर का, उस टॉपिक को तोड़ मरोड़ के कितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं वो सारे क्वेश्चंस करो। मैंने ऑलरेडी कई चैप्टर्स के topic wise chapter wise questions दिए हुए हैं आपको, ओके। तो इस चीज का ध्यान रखो। आगे भी आपको ऐसे कई वीडियोस मिलने वाले हैं इन 3 मंथ्स में जो आपको आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेंगे। उसके बाद लास्ट है फुल सिलेबस मॉक टेस्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना सिलेबस हुआ है, जितना कर लिया है, उसका फुल सिलेबस मॉक टेस्ट जरूर दो। कहोगे मैम सिलेबस पूरा नहीं हुआ, फुल सिलेबस देखिए क्या करेंगे। बच्चों समझ में आता है कि किस चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन आ सकता है, है ना। दूसरा टाइम मैनेजमेंट स्किल होती है कि मैं उन 200 क्वेश्चंस में से जितने क्वेश्चंस मुझे करने हैं मैं कितने टाइम में कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ। मैं 3 घंटे या 3 घंटे 20 मिनट तक मैं कितना फोकस के साथ उस क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट कर पा रही हूँ। This will be very challenging. तो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। कंप्लीट सिलेबस का एनालिसिस होगा, एक्यूरेसी बढ़ेगी। यूँ नहीं होगा कि नेगेटिव मार्किंग कर दी, क्वेश्चंस आते नहीं थे तुक्के में कर दिए, नहीं, जितने ज्यादा मॉक टेस्ट करोगे उतने ज्यादा एक्यूरेसी बढ़ेगी। तो आई होप आप लोगों को मेरी ये टिप्स पसंद आएंगी। 3 महीने बचे हैं आपके पास, अब नींद से जागने का टाइम आ गया है। अब नहीं जागोगे तो जो मैंने आपसे कहा था कि आप वीडियो ढूंढोगे HOWTOCRACKNEET in 1 year, तो उस नौबत पर नहीं आना है हमें। हमें कोशिश करनी है कि हो गया जितना लेट हो गया, अब जाग जाना है, है ना। So guys all the best for your NEET preparation. कोई भी डाउट आपके मन में आता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। Even you can contact me on my Instagram Singh creations Education, वहां पर भी आपको मैं अवेलेबल मिलूंगी, ठीक है। तो with that's it, thank you so much. मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Have a good day, bye bye.